Hello everyone, welcome to FOC class 11 and 12। आज की वीडियो में हम class 12 information technology code 802 का unit 3 fundamentals to Java programming one shot video की फॉर्म में कवर करने वाले हैं। So let's start. सबसे पहले जावा क्या है? जावा एक हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है एंड इसे हम डिफरेंट टाइप्स की कंप्यूटर applications क्रिएट करने के लिए यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट concepts हैं, इनफैक्ट थ्री इंपॉर्टेंट concepts हैं, byte code, Java virtual machine and platform independent. ये तीनों concepts बहुत इंपॉर्टेंट हैं एंड इन तीनों से जनरली क्वेश्चंस आते हैं। तो आपको ये तीनों कंसेप्ट यहाँ पर हाईलाइट करने हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है एंड इनमें से एक क्वेश्चन एटलीस्ट आपको ज़रूर मिलने वाला है अपने Board Exam में। सो, सबसे पहले बाइट कोड क्या है? जब हम एक जावा कंपाइलर की बात कर रहे हैं तो वो जावा कोड को मशीन लैंग्वेज कोड में ट्रांसलेट नहीं करता, बट जावा कोड को जावा बाइट कोड में ट्रांसलेट करता है। एंड ये बाइट कोड जब हम रन करते हैं कंप्यूटर पर तो जावा इंटरप्रेटर, जिसे हम कहते हैं जावा वर्चुअल मशीन या फिर जेवीएम, वो इसे ट्रांसलेट कर देता है मशीन कोड में एंड फिर उसे एग्जीक्यूट कर देता है। तो अब यहाँ पर इस जावा बाइट कोड को इंट्रोड्यूस करने का क्या बेनिफिट हुआ कि हमने सिर्फ जावा प्रोग्राम को बाइट कोड में कंपाइल किया, अब हम इसे किसी भी प्लेटफॉर्म पर रन कर सकते हैं। अगर हमने मशीन कोड में डायरेक्टली कंपाइल किया होता तो हम सिर्फ एक मशीन पर रन कर पाते, बट क्योंकि हमने इसे बाइट कोड में कन्वर्ट किया इसलिए हम इसे किसी भी मशीन पर, किसी भी प्लेटफॉर्म पर रन कर सकते हैं, विंडोज़, लिनक्स, मैक। सो यहाँ पर बस हमारे पास कंडीशन क्या है कि वहाँ पर जेवीएम होना चाहिए। तो इसी वजह से हम कहते हैं जावा प्रोग्राम्स प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट होते हैं, मींस वो प्लेटफॉर्म क्या है इस बात पर डिपेंडेंट नहीं है, बट वो डिपेंडेंट है जावा बाइट कोड पर एंड इसी वजह से वो हाईली पोर्टेबल हैं, मींस हम इजीली उन्हें किसी भी प्लेटफॉर्म पर यूज़ कर सकते हैं। जावा प्रोग्राम लिखने के लिए आपको एक टेक्स्ट एडिटर चाहिए जिसमें आप कोड लिख सकते हैं एंड एक जावा कंपाइलर चाहिए जो इस कोड को बाइट कोड में कंपाइल कर पाए। तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं Java integrated development environments means IDEs. तो इनका क्या बेनिफिट है, यहाँ पर हमें text editor and Java compiler दोनों एक साथ मिल जाते हैं एंड वहाँ पर हमारा काम बहुत आसान हो जाता है। तो हम इस चैप्टर में डिस्कस करने वाले हैं एक ऐसा ही IDE, that is Java NetBeans IDE, and इसे हम यूज़ करेंगे हमारे जावा प्रोग्राम्स लिखने के लिए। ये ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है एंड बिल्कुल फ्री है, हम इसे फ्रीली डाउनलोड कर सकते हैं इंटरनेट से। एंड इसे कैसे डाउनलोड करना है एंड जेडीके कैसे डाउनलोड करना है, इन सब की वीडियोस मैंने आपको पहले ही दे दी हैं, सो लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप चेक कर सकते हैं।
Next topic is comments. Comments एक प्रोग्राम का ऐसा पार्ट है जो कोड का पार्ट नहीं है, मींस कोडिंग से उनका लेना देना नहीं है, बट जो कोडिंग है वो उसको एक्सप्लेन करते हैं। मींस अगर एक प्रोग्रामर ने अपनी कोडिंग लिखी है एंड कोई और उस कोडिंग को पढ़ता है तो उसे कैसे समझ में आएगा कि ये किस चीज़ के लिए कहाँ पर क्या कोडिंग है। इस चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए कमेंट्स का यूज़ किया जाता है सो that वो समझ पाए कि वो कोड किस लिए लिखा गया है। एंड इसको लिखने के टू वेज हैं। सबसे पहला वे है हम टू कॉन्जिक्यूटिव फॉरवर्ड स्लैशेस से बिगिन कर सकते हैं, मीन सबसे पहले ये साइन लगाएंगे एंड देन कमेंट लिखेंगे। एंड सेकेंड वे है हम slash star and star slash के बीच में अपनी कमेंट लिख सकते हैं। जो फर्स्ट मेथड है इसमें हम सिर्फ सिंगल लाइन कमेंट लिखेंगे एंड जो सेकेंड मेथड है इसमें हम मल्टीपल लाइन कमेंट्स लिख सकते हैं। कमेंट्स बस हम इसलिए यूज़ कर रहे हैं ताकि हमें कोड अच्छे से समझ में आ पाए, बट जब कंपाइलर फाइल कंपाइल करता है तब ये कमेंट्स इग्नोर हो जाती हैं। ओके, एक पैकेज में जितनी भी क्लासेस होती हैं वो सभी रिलेटेड होती हैं, इसलिए हम कह सकते हैं a package in Java is a group of related classes. और ये सभी क्लासेस रिलेटेड हैं इसलिए ये अपना डेटा एंड कोड शेयर कर सकती हैं। Then what is a method? Method statements का ऐसा ग्रुप है जिसे हम लिखते हैं कोई स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म करने के लिए। एंड यहाँ पर एक स्पेशल मेथड है जिसका नाम है मेन मेथड एंड ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में पूछा जा चुका है। सो मेन एक स्पेशल मेथड है जो हर जावा एप्लीकेशन में होना ज़रूरी है, मीन्स कंपलसरी है। एंड जब भी हम रन करते हैं कोई प्रोग्राम तो जो मेन मेथड में स्टेटमेंट्स हैं वो सबसे पहले एग्जीक्यूट होती हैं। देन आपको याद रखना है सारी जावा स्टेटमेंट्स एक सेमी कॉलन के साथ एंड होंगी। जैसे हम mysql में एंड करते थे mysql स्टेटमेंट्स, उसी तरह से हम जावा स्टेटमेंट को भी एक सेमी कॉलन के साथ एंड करते हैं। Then difference between system dot out dot println and system dot out dot print, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में पूछा जा चुका है, तो आपको इसे एग्जाम्पल के साथ लर्न करना है। सो, यहाँ पर जब हम system dot out dot print L N की बात कर रहे हैं, सपोज हम यहाँ पर हेलो वर्ल्ड प्रिंट करना चाहते हैं, तो अगर हमने प्रिंट एल एन यूज़ किया है इसका मतलब हेलो वर्ल्ड के बाद जो सब्सिक्वेंट लाइन है वो एक न्यू लाइन में प्रिंट होगी। बट अगर हमने हेलो वर्ल्ड को system dot out dot print इसके साथ दिया है कमांड, तब जो सब्सिक्वेंट लाइन है वो न्यू लाइन में नहीं आएगी, वो सेम लाइन में कंटिन्यू रहेगी। इसका मतलब है system dot out dot print L N एक सब्सिक्वेंट लाइन को न्यू लाइन में प्रिंट करता है and system dot out dot print same line में प्रिंट करता है।
Then what is a variable? Variable is a placeholder for data. Means जहाँ पर हमें कोई डेटा स्टोर करना है बट हमें उसकी वैल्यू चेंज करनी है during program execution. Program execution के टाइम उसकी वैल्यू चेंज हो जाएगी बट हमें पहले से डिफाइंड रखना है कि यहाँ पर डेटा स्टोर होने वाला है, इस टाइप का डेटा स्टोर होगा, इतनी स्टोरेज लेगा। इस चीज़ के लिए हम एक वेरिएबल को यूज़ करते हैं। वेरिएबल जैसा अपना नेम से इंडिकेट कर रहा है कि वो वेरी कर सकता है, डिफर कर सकता है, उसकी वैल्यू चेंज कर सकती है। So that is why we call it variable. And हमें यहाँ पर जब भी हम जावा में कोई डेटा वेरिएबल यूज़ करने वाले हैं उससे पहले हमें उसको डिक्लेयर करना है, इनिशियलाइज करना है एंड उसको डिक्लेयर करने के लिए हमें डेटा टाइप स्पेसिफाई करना होता है। डेटा टाइप मतलब कौन से टाइप का डेटा हम इस वेरिएबल में स्टोर करने वाले हैं। Then next topic is Java primitive data types. So यहाँ पर हमारे पास जावा में एट प्रिमिटिव डेटा टाइप्स होते हैं एंड ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में हर बार एक क्वेश्चन एटलीस्ट आया ही आया है। सो, आपको लर्न करना है। So in all eight primitive data types हैं एंड इनकी type of values and size भी आपको लर्न करने हैं, जैसे कि बाइट, शॉर्ट, इंट, लॉन्ग। ये सभी डेटा टाइप्स इंटीजर टाइप की वैल्यू को स्टोर करते हैं एंड कहाँ पर डिफरेंस है, डिफरेंस है इनके साइज में। देन फ्लोट एंड डबल, ये दोनों data type floating point value store करते हैं। देन कैर कैरेक्टर वैल्यू को स्टोर करता है एंड बूलियन ट्रू और फॉल्स वैल्यू को स्टोर करता है एंड इसका साइज वन बिट होता है। बूलियन डेटा टाइप से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया था, so it is very important. Variable names के लिए कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स हैं जिनके बेसिस पर हम ये बताते हैं कि गिवन वेरिएबल नेम वैलिड है या फिर इनवैलिड है। तो सबसे पहली कंडीशन है, जब भी हम एक वेरिएबल नेम को स्टार्ट कर रहे हैं तब हमें उसे एक लेटर से स्टार्ट करना है एंड हम डिजिट से स्टार्ट नहीं करते हैं, अदरवाइज़ वो इनवैलिड हो जाता है। एंड जो वेरिएबल नेम है उसमें सिर्फ थ्री टाइप्स यूज़ कर सकते हैं हम, अल्फ़ाबेट्स, डिजिट्स एंड अंडरस्कोर। कोई भी स्पेशल करेक्टर इनके अलावा हम यूज़ नहीं करते हैं, सिर्फ अंडरस्कोर यूज़ किया जाता है बट उसके अलावा यूज़ नहीं करते हैं। देन वेरिएबल नेम्स एक वर्ड होना चाहिए, मीन्स ऐसा नहीं है आपको लिखना है एक वेरिएबल नेम टोटल मार्क्स, तो आप टोटल एंड मार्क्स के बीच एक स्पेस दे रहे हैं तो वो वेरिएबल नहीं होगा एंड वो इनवैलिड होगा। आपको अगर स्पेस देना है तो आप अंडरस्कोर यूज़ कर सकते हैं जो ये इंडिकेट करेगा कि वहाँ पर स्पेस है।
Then there are some reserved words, जैसे कि अगर हम बात करें डेटा टाइप्स की, इंट, कैर, तो इस तरह से बहुत सारे डेटा टाइप्स हैं एंड अदर रिजर्व्ड वर्ड्स हैं जो कि हम वेरिएबल नेम्स की तरह यूज़ नहीं कर सकते, वो इनवैलिड वेरिएबल नेम माने जाएंगे। देन जावा एक केस सेंसिटिव लैंग्वेज है। आपने एक वेरिएबल डिफाइन किया है कैपिटल लेटर्स में एंड एक किया है स्मॉल लेटर्स में, तो इसका मतलब है कि दोनों डिफरेंट है। क्यों डिफरेंट है? क्योंकि यहाँ पर जावा में केस मैटर करता है कि आप कौन से केस में लिख रहे हैं। देन अगर आप वेरिएबल नेम्स को मीनिंगफुल बनाते हैं तो ये आपके लिए ही बेनिफिशियल रहता है, उससे इंडिकेट हो जाता है कि वो वेरिएबल किस लिए यूज़ होने वाला है। देन अगर आपको मल्टीपल वेरिएबल्स डिफाइन करने हैं सेम डेटा टाइप के, तो आप उन्हें कॉमा लगाकर एक ही स्टेटमेंट में डिफाइन कर सकते हैं। देन कैर एंड स्ट्रिंग के बीच डिफरेंस इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो जब हम कैर डेटा टाइप की बात कर रहे हैं तब हम सिर्फ एक सिंगल कैरेक्टर स्टोर करते हैं, बट जब हम स्ट्रिंग क्लास की बात करते हैं तब हम एक से ज़्यादा कैरेक्टर स्टोर करते हैं, जैसा कि हमने यहाँ पर इंडिकेट किया है। एंड दूसरी बात जो आपको ध्यान में रखनी है, जब आपने कैर डेटा टाइप यूज़ किया है एक सिंगल कैरेक्टर के लिए तो आप वहाँ पर सिंगल कोट्स लगाते हैं, एंड जब आपने स्ट्रिंग क्लास यूज़ की है एक से ज़्यादा कैरेक्टर्स के लिए तब आप वहाँ पर डबल कोट्स लगाते हैं। जब हम प्लस ऑपरेटर को नंबर्स के साथ यूज़ करते हैं तब नंबर्स को ऐड किया जाता है, बट जब हम प्लस ऑपरेटर को स्ट्रिंग्स के साथ यूज़ करते हैं तब स्ट्रिंग्स को कंकैटिनेट किया जाता है। कंकैटिनेट मीन्स दो अलग-अलग स्ट्रिंग्स हैं एंड हम उन्हें साथ में लिख रहे हैं, ऐड कर रहे हैं, तो वहाँ पर वो साथ में शो हो जाती हैं, तो उसको कहते हैं concatenation. Then we have to study about operators. हम जानते हैं ऑपरेटर्स ऐसे स्पेशल सिंबल्स होते हैं किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में जो कुछ स्पेसिफिक ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं। जैसे सबसे पहले हैं अरिथमेटिक ऑपरेटर्स, जो अरिथमेटिक ऑपरेशंस परफॉर्म करते हैं, जैसे addition, subtraction, multiplication, division etcetera. So यहाँ पर जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो है increment and decrement operators. Increment operator operand की वैल्यू वन से इंक्रीज कर देता है। मींस अगर ए की वैल्यू ट्वेंटी है एंड हमने इसके साथ इंक्रीमेंट ऑपरेटर यूज़ किया है तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, ट्वेंटी वन। देन अगर हमने डिक्रीमेंट ऑपरेटर यूज़ किया है तो वैल्यू वन से डिक्रीज हो जाएगी। मींस अगर हमने ए की वैल्यू मानी है ट्वेंटी तो डिक्रीमेंट ऑपरेटर के साथ इसकी वैल्यू हो जाएगी ट्वेंटी माइनस वन मीन्स नाइनटीन। यहाँ पर ये ट्वेंटी नाइन गलत गिवन है, प्लीज़ इसे करेक्ट कर लें।
Relational operator values compare करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। जैसे कि अगर हम इक्वल टू ऑपरेटर की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हम कंपेयर करेंगे कंडीशन में ए एंड बी को। अगर यहाँ पर ए एंड बी की वैल्यूज़ इक्वल हैं तो हमें ट्रू रिजल्ट मिलेगा एंड अगर इक्वल नहीं है तो फॉल्स मिलेगा। तो इस तरह से जो भी ऑपरेटर है उसकी कंडीशन को टेस्ट किया जाता है। अगर वो राइट है तो ट्रू रिजल्ट मिलता है एंड अगर वो राइट नहीं है तो फॉल्स मिलता है। बट अगर हम असाइनमेंट ऑपरेटर की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर वैल्यूज़ असाइन होती हैं, लेफ्ट साइड ऑपरेंड की वैल्यू राइट साइड ऑपरेंड को असाइन होती है, मींस एक वैल्यू दूसरे ऑपरेंड को असाइन हो जाती है। सो, इसे कहते हैं असाइनमेंट ऑपरेटर। यहाँ पर equal to relational operator and simple assignment operator के बीच डिफरेंस बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। पी वाई क्यू का पार्ट भी है ये, सो, आपको इसे लर्न करना है। सो, यहाँ पर सबसे पहला पॉइंट आप मेंशन कर सकते हैं equal to is a relational operator and आपको उसका साइन भी मेंशन करना है and simple assignment is a assignment operator. So यहाँ पर भी आपको साइन मेंशन करना है एंड इनकी एक्सप्लेनेशन एंड एग्जाम्पल्स भी साथ में देने हैं। Then logical operators. Logical and में हमें दो कंडीशन गिवन होती हैं एंड अगर दोनों कंडीशन ट्रू हैं सिर्फ तभी हमें ट्रू मिलता है, अदरवाइज हमें फॉल्स मिलता है। देन लॉजिकल और मींस एक कंडीशन का ट्रू होना नेसेसरी है, दूसरी कंडीशन ट्रू है या नहीं वो नेसेसरी नहीं है। अगर एक ट्रू है तो भी हमें ट्रू रिजल्ट मिल जाता है। देन लॉजिकल नॉट के केस में बिल्कुल अपोजिट होता है। अगर गिवन कंडीशन फॉल्स है तब ट्रू रिजल्ट मिलेगा एंड अगर गिवन कंडीशन ट्रू है तब हमें फॉल्स रिजल्ट मिलेगा। सो, यहाँ पर बिल्कुल अपोजिट होता है। इफ एल्स स्टेटमेंट, ये स्टेटमेंट हम तब यूज़ करते हैं जब हमें एक गिवन कंडीशन के बेसिस पर स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट करना होता है। सो, यहाँ पर आपको सिंटेक्स याद रखना है एंड जैसे कि मैंने आपको शुरू में बता दिया है जावा केस सेंसिटिव लैंग्वेज है, तो आपको केस का ध्यान रखना है। इफ़ अगर यहाँ पर स्मॉल लेटर्स में है तो आपको स्मॉल लेटर्स में ही लिखना है। ओके, सो यहाँ पर इफ़ के बाद हम एक एक्सप्रेशन प्रोवाइड करते हैं ब्रैकेट्स में एंड इस एक्सप्रेशन को कहते हैं हम टेस्ट कंडीशन। मींस इसके बेसिस पर हम ये बताएंगे कि यहाँ पर जो स्टेटमेंट्स गिवन है ये एग्जीक्यूट होंगी या नहीं। अगर ये एक्सप्रेशन ट्रू है तो ये स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट होंगी एंड अगर ये एक्सप्रेशन ट्रू नहीं है तो एल्स स्टेटमेंट में जो हमें स्टेटमेंट्स गिवन है वो स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट होती हैं।
Next is switch statement. Switch statement में सबसे पहले स्विच कीवर्ड के बाद एक एक्सप्रेशन प्रोवाइड करते हैं। सो, ये जो एक्सप्रेशन है ये सिर्फ फोर टाइप की वैल्यू ले सकता है, बाइट, शॉर्ट, इंट और कैर। मीन्स यहाँ पर हम इंटीजर, कैरेक्टर इस टाइप की वैल्यू हम दे सकते हैं, बट हम और कोई टाइप की वैल्यू यहाँ पर नहीं दे सकते। सो, यहाँ पर हमें डिफरेंट केस गिवन होते हैं एंड इस केस के आगे जो भी कांस्टेंट है, जो भी वैल्यू है, वो इस एक्सप्रेशन के साथ कंपेयर की जाती है एंड जो भी वैल्यू मैच होती है उसी के करस्पॉन्डिंग स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट होती हैं। सपोज अगर एक्सप्रेशन की वैल्यू कांस्टेंट टू के साथ मैच करती है तो यहाँ पर ये वाली स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट होंगी। एंड यहाँ पर हम ब्रेक स्टेटमेंट क्यों यूज़ कर रहे हैं, ये इंडिकेट करने के लिए कि ये केस यहाँ पर एंड हो गया है, टर्मिनेट हो गया है एंड इसके बाद हमें नेक्स्ट केस पर एग्जीक्यूशन प्रोसीड करनी है। एंड सपोज इन केस इस एक्सप्रेशन के साथ कोई भी केस वैल्यू मैच नहीं करती तो उस केस में डिफ़ॉल्ट पार्ट एग्जीक्यूट हो जाता है। Then next is while statement. यहाँ पर हमें वाइल कीवर्ड के बाद एक एक्सप्रेशन प्रोवाइडेड है। ये एक टेस्ट है, हमें सबसे पहले इसे एवेल्युएट करना है। अगर ये टेस्ट, ये कंडीशन ट्रू होती है तब ये स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट होती हैं, बट अगर ये टेस्ट ट्रू नहीं होता है, फॉल्स होता है, कंडीशन फॉल्स होती है, उस केस में ये स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट नहीं होती। सो, यहाँ पर ये एग्जाम्पल गिवन है।
Then do while statement में सबसे पहले स्टेटमेंट्स एक बार एग्जीक्यूट होंगी, उसके बाद ये टेस्ट किया जाएगा कि गिवन एक्सप्रेशन ट्रू है या नहीं। अगर ये एक्सप्रेशन ट्रू है तो दोबारा से स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट किया जाता है एंड अगर ये फॉल्स है तो स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट नहीं किया जाता एंड ये तब तक रिपीट होता रहेगा जब तक हमारे पास ये एक्सप्रेशन फॉल्स नहीं आ जाता। मीन्स हमने स्टेटमेंट्स पहली बार एग्जीक्यूट की, फिर हमने एक्सप्रेशन को टेस्ट किया, अगर ट्रू आया फिर से हमने स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट किया, फिर से हमने एक्सप्रेशन को टेस्ट किया, इस बार भी ट्रू आया तो हमने फिर से स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट किया एंड इस बार फिर से एक्सप्रेशन को टेस्ट किया। अगर सपोज इस बार एक्सप्रेशन फॉल्स आ जाता है, इसका मतलब लूप यहीं पर स्टॉप हो जाएगा, फर्दर एग्जीक्यूट नहीं होगा। Then difference between while and do while loop is very very important. Previous year questions का पार्ट है एंड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, यहाँ पर वाइल लूप एक एंट्री कंट्रोल लूप है and do while exit control loop है। एंट्री कंट्रोल का मीनिंग है यहाँ पर हम कंडीशन को टेस्ट करने के बाद स्टेटमेंट्स पर जाते हैं, बट एग्जिट कंट्रोल का मतलब है कि हम पहले स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट करेंगे एंड then test करेंगे। टेस्ट ट्रू हुआ तो आगे प्रोसीड करेंगे, अदरवाइज वो वहीं पर एंड हो जाता है, मीन्स लूप से एग्जिट मिल जाती है। सो, इसलिए यहाँ पर ये एग्जिट कंट्रोल लूप है। देन वाइल लूप हो सकता है कि कभी एग्जीक्यूट ना करे एंड हो सकता है एग्जीक्यूट करे। मीन्स अगर डू वाइल की बात कर रहे हैं तो वो एक टाइम तो एग्जीक्यूट होगा ही होगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पर सबसे पहले हम स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट करते हैं एंड देन हम कंडीशन टेस्ट करते हैं। तो कंडीशन ट्रू है या फॉल्स है उससे मतलब नहीं है, पहली बार तो एक बार स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट होगी ही होगी। बट वाइल लूप में ऐसा नहीं है, वहाँ पर अगर कंडीशन ट्रू है सिर्फ तभी स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट होती हैं, अगर कंडीशन ट्रू नहीं है तो स्टेटमेंट्स कभी भी एग्जीक्यूट नहीं होंगी। वाइल लूप के केस में लूप स्ट्रक्चर में एंटर करने से पहले हमें वेरिएबल इनिशियलाइज करने होते हैं, बट ऐसा कुछ नेसेसिटी नहीं होता है डू वाइल के केस में। एंड यहाँ पर जब आप डिफरेंस दे रहे हैं तो आपको सिंटेक्स भी यहाँ पर देना है। देन इनफाइनाइट लूप मीन्स ऐसे लूप जो हमेशा चलते रहते हैं एंड वो कभी एग्जिट नहीं होते। एंड ये कब होता है? जब टेस्ट कंडीशन हमेशा ट्रू रहती है। तो टेस्ट कंडीशन बार बार ट्रू होगी एंड बार बार स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट होती रहेंगी एंड ये रिपीट होता रहेगा क्योंकि वो कंडीशन कभी फॉल्स होगी ही नहीं, इसलिए हम इसे कहते हैं infinite loop. Then syntax error means जब हम सिंटेक्स में गलती कर देते हैं। जैसा कि हमें पता है जब हम do while statement में कंडीशन प्रोवाइड करते हैं वहाँ पर स्टेटमेंट कंप्लीट हो जाती है, इसलिए कंडीशन के बाद हम सेमीकॉलन लगाते हैं एंड ये नेसेसरी है। अगर हमने नहीं लगाया तो एरर हो जाएगा, तो वो भी सिंटेक्स एरर का एक टाइप है। बट जब हम वाइल लूप की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर कंडीशन के बाद सेमीकॉलन नहीं लगाना है। क्यों नहीं लगाना है? क्योंकि इसके बाद स्टेटमेंट्स वाला पार्ट अभी रह गया है, ये पार्ट, ये लूप यहाँ पर कंप्लीट नहीं हुआ है, इसलिए यहाँ पर हम सेमीकॉलन नहीं लगाते हैं। एंड अगर आपने यहाँ पर सेमीकॉलन लगा दिया, इसका मतलब एरर, सिंटेक्स एरर यहाँ पर आ जाएगा। फॉर स्टेटमेंट में सबसे पहले हम फॉर कीवर्ड के बाद काउंटर वैल्यू मेंशन करते हैं, मींस एक ऐसी वैल्यू जिसके साथ हम लूप में एंटर करने वाले हैं। देन हम टेस्ट कंडीशन मेंशन करते हैं, मींस जिस कंडीशन को हमें टेस्ट करना है ट्रू है या फिर फॉल्स। अगर ये कंडीशन ट्रू है तो स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट हो जाती हैं एंड अगर ये कंडीशन ट्रू नहीं है तो स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट नहीं होती, लूप एग्जिट हो जाता है। देन चेंज काउंटर, यहाँ पर हमें एक ऐसा स्टेप गिवन होता है जिसकी हेल्प से जब हम दोबारा लूप में एंटर करेंगे तो initial value counter value change हो जाती है एंड दूसरी काउंटर वैल्यू के साथ फिर हम same process same loop repeat करते हैं। इंक्रीमेंटिंग लूप में लूप इंडेक्स काउंट अप होगा, मींस एड ऑन होगा एंड इसका एग्जाम्पल यहाँ पर गिवन है। डिक्रीमेंट लूप में लूप में बैकवर्ड काउंटिंग होगी, so that will be decrementing loop and its example is given here. Then यहाँ पर फॉर लूप के लिए कुछ एरर्स गिवन है। अगर लूप इंक्रीमेंट पॉजिटिव है and initial value limit value से ज़्यादा है तो उस केस में लूप कभी एग्जीक्यूट नहीं होगा, ये एक एरर है। एंड अगर लूप इंक्रीमेंट नेगेटिव है and initial value limit value से कम है तब भी लूप कभी भी एग्जीक्यूट नहीं होगा। देन अगर हमने फॉर स्टेटमेंट में जो स्टेटमेंट प्रोवाइड की है उसके बाद सेमी कॉलन लगा दिया तो ये लूप भी एरर देगा। क्यों देगा? क्योंकि यहाँ पर हमने यहाँ पर सेमी कॉलन पुट कर दिया है, जिसकी वजह से जो बॉडी ऑफ लूप है, मीन्स जो स्टेटमेंट्स यहाँ पर गिवन होती हैं वो कभी एग्जीक्यूट नहीं होंगी। जब हमने वेरिएबल्स की बात की थी तो वहाँ पर हम एक सिंगल वैल्यू को स्टोर कर रहे थे, बट जब हम एरेज की बात करते हैं तो वो ऐसे वेरिएबल्स होते हैं जहाँ पर एक से ज़्यादा वैल्यू को स्टोर किया जा सकता है, but of course same type की वैल्यूज़।
एक एरे डिफाइन करने के लिए सबसे पहले डेटा टाइप प्रोवाइड करते हैं, देन ब्रैकेट्स प्रोवाइड करते हैं एंड उसके बाद एरे का नेम प्रोवाइड करते हैं, then at the end semicolon. And अगर इसी के साथ हमें ये डिस्प्ले करना है कि वहाँ पर सिर्फ फाइव मार्क्स स्टोर हो सकते हैं, मींस फाइव स्टूडेंट्स के मार्क्स स्टोर हो सकते हैं, तो हम उसे इस तरह से डिस्प्ले करेंगे। यहाँ पर हमने स्पेसिफाई किया है कि ये सिर्फ फाइव मार्क्स ही होल्ड कर सकता है ये एरे एंड उसका टाइप डबल होना चाहिए। एरे का इंडेक्स हमेशा ज़ीरो से स्टार्ट होता है। जैसा कि अभी हमने बताया कि हमें यहाँ पर फाइव मार्क्स स्टोर करने हैं, इसका मतलब है कि हमने स्पेसिफाई किया है that what should be the size of the array. यहाँ पर इस चीज़ को हम कहते हैं लेंथ प्रॉपर्टी, मीन्स हमने उसकी लेंथ बताई है, सो वो लेंथ है फाइव, बट हमें यहाँ पर इंडेक्स कहाँ से स्टार्ट करना है, ज़ीरो से। तो जब हम इंडेक्स की बात करेंगे तो वो क्या होगा, ज़ीरो वन टू थ्री फोर। वो हम वन से फाइव तक नहीं करेंगे, हम करेंगे ज़ीरो से स्टार्ट, इसलिए वो होगा zero one two three four. Then user defined methods, आपको पता होना चाहिए मेथड क्या होता है, मेथड में हम क्या-क्या यूज़ करते हैं एंड एक जावा मेथड का स्ट्रक्चर क्या होता है। सो, ये पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हम रिटर्न टाइप मेंशन करते हैं, देन मेथड का नेम मेंशन करते हैं, देन एक ऑप्शनल लिस्ट होती है पैरामीटर्स की, मींस ऑप्शनल है, हम प्रोवाइड कर भी सकते हैं और नहीं भी, एंड एक बॉडी होती है जहाँ पर हम statements and return statements mention करते हैं। देन वॉइड एक स्पेशल रिटर्न टाइप है जिसे हम तब यूज़ करते हैं जब मेथड कोई वैल्यू रिटर्न नहीं करता है। सो, यहाँ पर एक एग्जाम्पल गिवन है, ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में आ चुका है, तो आपको इसे एग्जाम्पल के साथ लर्न करना है एंड हो सकता है कि एग्जाम में आए। Then Java is an object oriented programming language. यहाँ पर एक प्रोग्राम में हमारे पास बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, and each object is an instance of a class. यहाँ पर इस चीज़ को हम एग्जाम्पल से समझते हैं। सपोज़ हमारे पास एक क्लास है बुक, तो इसके डेटा मेंबर्स क्या होंगे जो बुक की प्रॉपर्टीज़ को डिस्क्राइब करेंगे, जैसे title, author, publisher etcetera. Then इसके मेथड मेंबर्स क्या होंगे जो कोई भी एक्शन परफॉर्म करेंगे, जैसे डिटेल्स डिस्प्ले करना, प्राइस डिस्प्ले करना, इस तरह से जो भी एक्शन परफॉर्म करेंगे वो सभी मेथड मेंबर्स होंगे।
तो अब यहाँ से हम ऑब्जेक्ट को इजीली समझ सकते हैं। हमने यहाँ पर जो क्लास मानी है बुक, तो अगर हम कोई भी बुक क्रिएट करेंगे, सपोज बुक वन, तो उसका डिफरेंट टाइटल होगा, डिफरेंट ऑथर होगा, डिफरेंट पब्लिशर होगा। सो, ये चीज़ें हमने डिफाइन कर दी हैं डेटा मेंबर्स में एंड इन सभी चीज़ों को इन पर एक्शन लेने के लिए हम मेथड मेंबर्स को डिफाइन कर चुके हैं। तो यहाँ पर बुक वन एक ऑब्जेक्ट है। इसी की तरह अगर हमने कोई बुक टू क्रिएट की है तो वो भी एक ऑब्जेक्ट माना जाएगा। तो हम ये कह सकते हैं कि क्लास एक टाइप का टेम्पलेट है जिससे हमने सभी ऑब्जेक्ट्स को क्रिएट किया है। एंड क्योंकि यहाँ पर टेम्पलेट में हमने सभी डेटा मेंबर्स को डिफाइन कर दिया है तो जो भी डेटा मेंबर्स ईच ऑब्जेक्ट में प्रेजेंट हैं वो सेम होंगे क्योंकि वो सेम क्लास से लिए गए हैं। देन कंस्ट्रक्टर, ये एक स्पेशल मेथड मेंबर है एंड इसे हम इनिशियलाइजेशन के लिए यूज़ करते हैं। जब हम कोई भी ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं तब हमें किसी भी चीज़ का इनिशियलाइजेशन करना है, जैसे डेटा मेंबर्स, तो हम कंस्ट्रक्टर का यूज़ करते हैं। एंड इसका सेम नेम होता है जैसा क्लास का नेम होता है। इसके पास कोई रिटर्न टाइप नहीं होता एंड पैरामीटर लिस्ट ऑप्शनल होती है, हो भी सकती है और नहीं भी। देन एक्सेस मॉडिफायर्स, सबसे पहले प्राइवेट एक्सेस मॉडिफायर की बात करते हैं। यहाँ पर मेंबर्स जो होंगे क्लास में वो सभी प्राइवेट डिक्लेयर्ड होंगे एंड इसका मतलब है कि वो उस क्लास के बाहर एक्सेस नहीं किए जा सकते, सिर्फ उसी क्लास में अवेलेबल हैं एंड विजिबल हैं। बट अगर हम पब्लिक मेंबर्स की बात करते हैं तो ये एक क्लास जिसमें वो डिक्लेयर किए गए हैं उसके बाहर भी इन्हें एक्सेस किया जा सकता है एंड बाय डिफ़ॉल्ट एक क्लास के सभी मेंबर्स पब्लिक डिक्लेयर्ड होते हैं। देन अगर हमें पैकेज से कोई क्लास इंपोर्ट करनी है, इसके लिए हम कीवर्ड यूज़ करते हैं इंपोर्ट। जैसे यहाँ एग्जाम्पल में हमें pre built scanner class import करनी है from Java dot util package. तो इसे इंपोर्ट करने के लिए सबसे पहले हमने इंपोर्ट कीवर्ड मेंशन किया, देन हमने पैकेज का नेम मेंशन किया, डॉट स्कैनर मीन्स क्लास का नेम मेंशन किया, देन सेमी कॉलन। सो इसकी हेल्प से, इस स्टेटमेंट की हेल्प से हम क्लास को इंपोर्ट कर सकते हैं। Then array dot sort method, ये हम तब यूज़ करते हैं जब हमें एक एरे की वैल्यूज़ को सॉर्ट करना होता है from lowest to highest. So यहाँ पर हमने ये एग्जाम्पल में मार्क्स को सॉर्ट किया है, तो यहाँ पर lowest to highest marks sorting हो गई है।
Then binary search method किसी भी एरे में स्पेसिफिक एलिमेंट को सर्च करने के लिए यूज़ करते हैं एंड अगर वो एलिमेंट वहाँ पर प्रेजेंट नहीं होता है तो binary search method minus one return करता है। एंड सबसे नेसेसरी कंडीशन है इस मेथड को इन्वोक करने के लिए एरे सॉर्टेड होना चाहिए एंड अगर एरे सॉर्टेड नहीं है तो रिजल्ट्स डिफाइंड नहीं होते। Then string class methods are given. यहाँ पर हम important string class methods discuss करेंगे। अगर हमें ये चेक करना है कि गिवन इंडेक्स पर कौन सा कैरेक्टर अवेलेबल है, इसके लिए हम यूज़ करते हैं कैर एट मेथड। देन अगर हमें दो स्ट्रिंग्स को कंकैटिनेट करना है, मींस ज्वाइन करना है, उसके लिए हम यूज़ करते हैं कंकैट मेथड। देन अगर हमें ये चेक करना है कि गिवन स्ट्रिंग में स्पेसिफाइड सब स्ट्रिंग अवेलेबल है या फिर नहीं, इसके लिए हम यूज़ करते हैं कंटेन्स मेथड। देन अगर हमें ये टेस्ट करना है कि गिवन स्ट्रिंग में कोई सफिक्स अवेलेबल है या फिर नहीं, उसके लिए हम यूज़ करते हैं एंड्स विद मेथड। देन अगर हमें चेक करना है कि स्ट्रिंग की लेंथ क्या है तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं लेंथ मेथड। देन अगर हमें गिवन स्ट्रिंग में ओल्ड कैरेक्टर को एक न्यू कैरेक्टर से रिप्लेस करना है तब हम यूज़ करते हैं रिप्लेस मेथड एंड यहाँ पर हम स्ट्रिंग भी यूज़ कर सकते हैं। अगर हम कैरेक्टर को चेंज करना चाहते हैं तब हम सिंगल कोट्स प्रोवाइड करते हैं एंड अगर स्ट्रिंग को रिप्लेस करना चाहते हैं तो डबल कोट्स प्रोवाइड करते हैं। Then next topic is exception handling. एक ऐसी एरर सिचुएशन जिसकी वजह से प्रोग्राम एग्जीक्यूशन अनएक्सपेक्टेडली टर्मिनेट हो जाता है वो होता है एक्सेप्शन। एंड यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट एक्सेप्शन गिवन है डिवीजन बाय ज़ीरो एंड ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में लॉन्ग क्वेश्चन की फॉर्म में पूछी जा चुकी है, तो आपको इसे लर्न करना है। एंड एक और इंपॉर्टेंट चीज़ गिवन है यहाँ पर ट्राई कैच ब्लॉक, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का पार्ट है। देन एक्सेप्शन हैंडल करने के लिए जावा टू कीवर्ड्स प्रोवाइड करता है, try and catch. Try block में ऐसा पार्ट ऑफ कोड गिवन होता है जिसकी वजह से एक्सेप्शन जनरेट हो सकती है, मींस एरर आ सकता है। एंड उसके बाद होता है कैच ब्लॉक, जहां पर ऐसा स्पेसिफिक कोड गिवन होता है जो तब एग्जीक्यूट होगा जब एक्सेप्शन होगी। देन यहाँ पर ट्राई कैच स्टेटमेंट का स्ट्रक्चर गिवन है एंड आपको ये लर्न करना है। अगर एग्जाम में ट्राई कैच स्टेटमेंट के बारे में पूछा जाता है तो आपको ये स्ट्रक्चर मेंशन करना है।
डिवीजन बाय ज़ीरो एक एक्सेप्शन है, इसे हैंडल करने के लिए यहाँ पर कोड फ्रेगमेंट मेंशन करेंगे। ट्राई ब्लॉक में हम ऐसी स्टेटमेंट्स मेंशन करेंगे जिनकी वजह से एक्सेप्शन आ सकती है, ऐसा कोड मेंशन करना है। देन कैच ब्लॉक में वो सभी स्टेटमेंट्स मेंशन करनी है जो तब एग्जीक्यूट होंगी जब ये एक्सेप्शन होगी। तो हमें यहाँ पर वो मैसेज डिस्प्ले करना है जो एरर में हमें शो हुआ है। तो यहाँ पर रिजल्ट में देख सकते हैं ये डिवीजन बाय ज़ीरो एरर था एंड ये हमें एज मैसेज डिस्प्ले हो गया है। जब हमें गिवन प्रोग्राम में logical errors identify and correct करने हैं तब हम एसर्ट स्टेटमेंट्स यूज़ करते हैं एंड इसी मैकेनिज्म को कहते हैं असर्शन। सो यहाँ पर हमें दो वेज गिवन है असर्शन लिखने के। सो, यहाँ पर हम एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। इस एग्जाम्पल में हमने असर्ट कीवर्ड के बाद पहला एक्सप्रेशन प्रोवाइड किया है एज ग्रेटर देन और इक्वल टू 18। तो अगर ये एक्सप्रेशन फॉल्स होता है तो क्या एरर मैसेज शो होगा वो हमने एक्सप्रेशन टू में मेंशन किया है एज नॉट वैलिड। तो ये एक्सप्रेशन, ये एरर मैसेज वहाँ पर शो हो जाएगा as an assertion error. Then next topic is threads. एक प्रोग्राम में थ्रेड्स तब यूज़ किए जाते हैं जब हमें मल्टीपल टास्क एक टाइम पर परफॉर्म करने हैं। मींस अगर हम एक मल्टी थ्रेडेड प्रोग्राम की बात कर रहे हैं तो वहाँ पर दो या दो से ज़्यादा थ्रेड्स होते हैं एंड ये डिफरेंट टास्क को एग्जीक्यूट करते हैं। मींस एक थ्रेड है उसका एक टास्क है, दूसरा थ्रेड है उसका दूसरा टास्क है एंड ये सभी अपने टास्क इंडिपेंडेंटली एग्जीक्यूट करेंगे सेम टाइम पर। सो जावा में हम टू वेज से थ्रेड्स क्रिएट कर सकते हैं। पहला वे है थ्रेड क्लास को एक्सटेंड करना and second way is implementing the runnable interface. So ये टू मेथड्स हैं एंड uh, अगर एग्जाम में पूछा जाता है तो आप ये दोनों मेंशन करेंगे। Then proceeding to the last topic, wrapper classes. यहाँ पर जब हमें प्रिमिटिव डेटा टाइप्स को रेफरेंस से पास करना होता है तब हम रैपर क्लासेस को यूज़ करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमने नॉर्मली एक वेरिएबल डिक्लेयर किया है int a is equal to 50, तो यहाँ पर जो मेमोरी लोकेशन है वो वेरिएबल ए में ही है, बट अगर हम इस चीज़ को रैपर क्लासेस के तरीके से डिक्लेयर करते हैं integer b is equal to new integer 50, तो यहाँ पर हमने इंटीजर रैपर क्लास यूज़ की है एंड बी को इंस्टेंशिएट करने के लिए हमने यहाँ पर जो इनिशियलाइजेशन वैल्यू प्रोवाइड की है वो है 50। सो यहाँ पर हमने मेमोरी लोकेशन को रेफ़र किया है। कहाँ से रेफ़र किया है? इंटीजर रैपर क्लास के एक ऑब्जेक्ट से रेफ़र किया है। मीन्स वो मेमोरी लोकेशन यहाँ पर नहीं है, हमने उसे रेफ़र किया है from an object of integer wrapper class. So I hope ये डिफरेंस आपको क्लियर है।
देन यहाँ पर टू इंपॉर्टेंट मेथड्स गिवन है जो प्रीवियस ईयर में पूछे जा चुके हैं, parse int method and to string method. So parse int method हम तब यूज़ करते हैं जब हमें स्ट्रिंग वैल्यू को इंटीजर वैल्यू में चेंज करना है। सो, यहाँ पर हमने पार्स इंट मेथड यूज़ किया है एंड ये एक स्टैटिक मेंबर है। देन टू स्ट्रिंग मेथड हम तब यूज़ करते हैं जब हमें इंटीजर वैल्यू को स्ट्रिंग वैल्यू में चेंज करना है, जैसा यहाँ पर हमने इस वैल्यू को स्ट्रिंग वैल्यू में चेंज किया है। तो ये दोनों ही मेथड्स इंपॉर्टेंट हैं। इसके बाद यहाँ पर टेबल गिवन है जहाँ पर हमें प्रिमिटिव डेटा टाइप्स के रिस्पेक्टिव रैपर क्लासेस गिवन है। सो आपको ये भी लर्न करने हैं, बहुत ईजी हैं एंड uh, हो सकता है कि एग्जाम में पूछा जाए। प्रोसीडिंग टू बैक एक्सरसाइज, यहाँ पर फर्स्ट फाइव क्वेश्चंस ये सभी हमने अभी चैप्टर में डिटेल में डिस्कस किए हैं, तो हम इन्हें दोबारा डिस्कस नहीं कर रहे हैं। देन लैब एक्सरसाइज में हमें प्रोग्राम्स लिखने हैं, डिफरेंट प्रोग्राम्स गिवन हैं यहाँ पर। एंड स्टूडेंट्स इसी तरह के प्रोग्राम आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं एंड जनरली ऐसे क्वेश्चन थ्री या फिर फोर मार्क्स में आते हैं जिनमें हमें प्रोग्राम्स लिखने होते हैं। तो आपको ये सभी क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। एंड स्टूडेंट्स अगर आपको इससे भी ज़्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है तो आप सैम्पल पेपर बुक परचेज कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। उसमें इजी टू हार्ड सभी लेवल के क्वेश्चंस गिवन है, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस इंक्लूडेड हैं, तो उससे आपकी कंप्लीट प्रिपरेशन हो जाएगी। आपको पता चल जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं एंड उन्हें किस तरह से अटेम्प्ट करना है, क्योंकि वहाँ पर सॉल्यूशंस भी गिवन हैं। So that was all for today. Will meet you soon in the next video. Till then bye bye.